नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 28 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की द्वादशी है और आज का वार है सोमवार। आज प्रदोष का व्रत है। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूरे दिन और रात उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। योग आयुष्मान है सुबह नौ बज के पचपन मिनट तक, आगे सौभाग्य योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग करें। करण बालव है शाम छह बज के चौबीस मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के चार मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के इक्यावन मिनट का है। आज का राहु काल दर्शकों सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि ये सुबह साढ़े सात से नौ बजे आ रहा है। तो इस दौरान भगवती का स्मरण करें, जय दुर्गा या दुर्गा दुर्गा नाम से स्मरण करेंगे तो ये राहु काल आपके लिए योग कारक बन जाएगा। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के दो मिनट से बारह बज के तिरपन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट, दोपहर एक बज के चौवालीस मिनट, दोपहर बाद तीन बज के सत्ताईस मिनट और चार बज के अट्ठारह मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, दर्पण में अपना मुख देखिए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब आप ये पूरी प्रक्रिया करें तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए, फिर इस दिशा की यात्रा कीजिए। ऐसा करेंगे यात्रा बहुत ही मंगलमय रहेगी और दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बज के बीस मिनट से सुबह दस बज के पचास मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से शाम छह बज के पचास मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है, तो अच्छे अच्छे एफर्ट्स करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें, ज्यादा सफलता के चांसेस आपको मिल जाएंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों धनु है, सुबह दस बज के उनचालीस मिनट तक आगे चंद्रमा मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को कार्यालय में वर्कलोड ज्यादा मिलेगा, लेकिन आप उसे सूझबूझ से अच्छे से हैंडल भी कर लेंगे। वृष राशि वालों को भाग्योदय के अवसर मिलेंगे, जिससे जीवन में बड़ा परिवर्तन आ सकता है। मिथुन राशि वालों को स्वास्थ्य की समस्या के साथ साथ आज दुर्घटनाओं के प्रति भी विशेष सचेत रहना है। कर्क राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन में संतुलन की कमी महसूस करेंगे। वहीं सिंह राशि वाले शत्रु बाधा से कुछ विचलित रह सकते हैं आज। और कन्या राशि वाले जो छात्र छात्राएं उनके लिए योग कारक दिन है। तो तुला राशि वालों को आएगा ख्याल प्रॉपर्टी खरीदने का या वाहन बदलने का। और वृश्चिक राशि वालों को किसी पर भी आज अति विश्वास करने से बचना है।
धनु राशि वालों को धन लाभ होगा और फाइनेंशियल फ्यूचर को लेकर होगी कोई विशेष प्लानिंग। ऐसे ही मकर राशि वाले आज भीतर से अकेलापन, खालीपन महसूस करेंगे और होंगे परेशान। और कुंभ राशि वाले किसी बड़े निवेश में पैसा अटका सकते हैं जो कि लाभदायक तो बिल्कुल नहीं रहेगा। और मीन राशि वालों को मिलेगी मनोकामना पूर्ति की कोई ठोस राह। अब बात करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा पर, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर दोहा है कबीरदास जी का, जिसमें गहन आध्यात्मिक और लौकिक दोनों प्रकार के ज्ञान निहित है। ये इस प्रकार है कि जिन खोजा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, मैं बपूरा बूढ़न डरा रहा किनारे बैठ। यानी कि जो प्रयत्न करते हैं वो कुछ ना कुछ पा लेते हैं। जैसे कोई मेहनत करने वाला गोताखोर गहरे पानी में जाता है तो कुछ ना कुछ लेकर ही आता है, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो डूबने के भय से किनारे पर ही बैठे रह जाते हैं और जीवन में कभी भी कुछ न कर पाते हैं। इस दोहे को संसारिक अर्थों में समझे तो वही लोग सफल होते हैं लाइफ में जो कदम उठाते हैं, जो रिस्क लेते हैं, जो कर गुजरते हैं, केवल प्लानिंग नहीं बनाते बल्कि एग्जीक्यूशन में लग जाते हैं। और आध्यात्मिक अर्थों में समझें तो आप में से कितने जन ऐसे होंगे जो रोजाना सोचते हैं कि कल से पूजा पाठ, हवन, ध्यान ये सब शुरू करेंगे, प्राणायाम शुरू करेंगे, लेकिन करते कुछ भी नहीं है, वो वास्तव में किनारे पर बैठे रह जाएंगे। तो कुछ पाना है तो गहरे में उतरना होगा और कदम उठाने होंगे। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। तो दर्शकों, आप करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जो सभी प्रकार की आपकी समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं, जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को बहुत पीछे छोड़ते हुए अपनी सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आज आप सभी लोग कच्चे दूध में गंगा जल मिलाकर भगवान शिव जी का अभिषेक करें और शिव सहस्त्र नाम का पाठ मंदिर में बैठ के करें। इसके साथ ही 27 माला राम नाम की करके उसका सारा फल शिव जी को अर्पित कर दें और पितृ शांति का आशीर्वाद उनसे मांगे। दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच में बच्चों में, छोटे छोटे निर्धन जो बच्चे हैं जरूरतमंद, उनमें सफेद मिठाई बांटेंगे तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर योग कारक बीतेगा। ईश्वरीय अनुकंपा हमेशा आपके साथ बनी रहेगी। ऐसे दर्शकों, जो लोग ग्रह पीड़ा से बहुत ज्यादा परेशान चल रहे हैं या जिनके सब तरफ से संकट बढ़ते जा रहे हैं, पितृदोष हो चुका है, देवदोष हो चुका है, बहुत ज्यादा दुखी रह रहे हैं, ऐसे किसी भी विकट स्थिति में अगर आप फंस चुके हैं तो शरण लीजिए महादेव की और शुरू कीजिए एक बहुत ही विशेष पूजन।
इसके लिए नित्य शिवालय जाएं, पंचोपचार से शिवजी का पूजन करें, शिवलिंग पर कच्चा दूध, इत्र, गंगा जल अर्पित करें और नित्य एक माला इस बहुत ही विशिष्ट श्लोक की करना शुरू कर दें। कुछ ही दिनों में आपके साथ चमत्कार घटित होंगे और आपको विश्वास हो जाएगा कि अब सब कुछ ठीक होने लगा है। श्लोक ध्यान से समझिएगा। श्लोक इस प्रकार है। यशांके च विभाति भूधर सुता देवा पगा मस्तके भाले बाल विधुर गले च गरलम यशो रसी व्यालराट सो अयम भूति विभूषणे सुरवरे सर्वाधिपे सर्वदा शर्वे सर्वगते शिवे शशि निभे श्री शंकरे पातुमाम। ये पूरा एक श्लोक है। इस श्लोक को आपको एज इट इज ऐसे के ऐसे पूरे एक माला के रूप में पढ़ना है। ऐसे ही कर्जे से परेशान लोग आज एक सफेद कपड़े में पांच पूरे खिले हुए गुलाब लें, एक चांदी का तार लें, थोड़े से साबुत चावल, थोड़ा सा गुड़ और फिर भगवान शिव जी के मंदिर जाकर शिवलिंग के समक्ष कपड़ा रखें। बारी बारी सारी वस्तुएं कपड़े में रखते जाएं। हर वस्तु रखते समय दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय, दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय इस मंत्र का चौवन बार जप करें। फिर इस कपड़े को पोटली के रूप में पकड़ें और कहें कि हे नाथ, मेरी दरिद्रता का अंत कर मुझे ऋण से मुक्त करवाइए। फिर उस पोटली को शिवलिंग पर अर्पित कर दें और ये प्रक्रिया यदि आज से शुरू करके सात सोमवार आप कर लेते हैं तो समस्याओं से निश्चित रूप से आप बाहर आएंगे, कर्जा भी चुकेगा, आय के साधन बनेंगे और आप मानसिक रूप से मजबूत हो जाएंगे। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को राजनीति में आगे बढ़ना हो या वो लोग जो पब्लिक स्पीकिंग करते हो या मार्केटिंग एडवर्टाइजिंग जिनका क्षेत्र हो या वो लोग जिनको प्रसिद्धि की कामना हो, वो आज से नित्य ग्यारह माला शिवालय में इस बहुत ही विशिष्ट गोपनीय मंत्र की करना शुरू कर दें। शिव जी के पंचोपचार के पूजन के उपरांत कुछ ही महीनों में चमत्कृत रह जाएंगे अपने यश और प्रतिष्ठा को बढ़ता हुआ देखकर। मंत्र इस प्रकार ध्यान से समझिएगा। ओम सर्व विख्याताय नमः शिवाय, ओम सर्व विख्याताय नमः शिवाय। आप करके देखिए और चमत्कार अपने जीवन में खुद अनुभव कीजिए। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी समस्याओं से आपको बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका ये हमारे दर्शक अभिनव यादव जी की बारह अगस्त सन दो हज़ार चार का इनका जन्म है, नौ बज के आठ मिनट रात्रि, जयपुर। प्रश्न किया, विदेश जाने के योग कब है? अभिनव जी चतुर्थ यानी निवास स्थान, भाग्य के मालिक और लग्नेश कर्मेश गुरु, इन तीनों का संबंध आपकी जन्म पत्रिका में बारहवें भाव से बन रहा है। तो ये तो साफ साफ दर्शा रहा है कि आप विदेश जाएंगे, वहां काम धंधे के सिलसिले में बस जाएंगे, यानी वहीं पे आपका स्टे रहेगा। इसके लिए सबसे अच्छा योग बनेगा जनवरी से अप्रैल सन 2024 के मध्य। समस्या न आए और आप जीवन में तरक्की करें, इसके लिए आप मंगल के सात गुना जाप अवश्य करवाएं। एक अच्छा सा मूंगा पहन लीजिए।
आज की दूसरी पत्रिका आई है हमारे पास हमारे दर्शक ओम प्रकाश जी की। 23 फरवरी 1978 का जन्म है, दोपहर एक बज के सैंतीस मिनट, भरतपुर। स्वास्थ्य समस्याएं बहुत रहती है, उपाय बताएं। देखिए ओम प्रकाश जी, मिथुन लग्न सिंह राशि की जन्म पत्रिका आपकी। लग्नेश अस्त है, पंचमेश अस्त है, चतुर्थ में राहु है जिस पर रोग कारक मंगल की दृष्टि है, पंचम यानी पेट और सिर पर शनि की तीसरी दृष्टि है। ये सब स्थितियां दर्शा रही है आप पेट, हृदय और एलर्जी की समस्याओं से ग्रस्त हैं, तो बुध शुक्र के साथ साथ गुना जाप करवा लीजिए, मंगल राहु की शांति करवा लीजिए। साथ ही साथ नित्य 11 माला ओम होम जूम सह इस मंत्र की जाप कीजिए, निश्चित रूप से आपको आराम आने लगेगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही एक निवेदन कि श्रावण मास है, वृक्षारोपण अधिक से अधिक करें और ये जो प्रकृति भगवती है इसकी सेवा करें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज के दिन को हम और भी खूबसूरत कैसे बना सकते हैं और अगर किसी प्रकार का कोई भी चैलेंज है तो किस तरह की डिवाइन गाइडेंस हमें प्राप्त हो जिससे कि इजीली हम अपने चैलेंज को ओवरकम कर सकें। और इसके लिए आप तो जानते ही हैं कि हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। यदि आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है, आपको नहीं पता है कौन सा है आपका मूलांक, तो एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 16 यानी कि 16 है, तो 1 और 6 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 7। 7 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 28 अगस्त 2023 और आज की जो तारीख है 28 यानी 2 और 8 को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 10। शून्य को हम नहीं लेंगे, हम एक नंबर को लेंगे। तो आज की जो तारीख है उसके मूलांक है नंबर 1, जिसके स्वामी है सूर्य। आप जानते हैं कि सूर्य जो है वो है एनर्जी का सोर्स, भंडार है ऊर्जा का। जब भी कभी आपको किसी भी दिन ऐसा प्रतीत हो कि आप बहुत ज्यादा डल फील कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, एक छोटी सी टेक्निक बताती हूँ कि जो आपकी सूर्य नाड़ी है, जो मैंने आपको बताया है पिंगला यानी कि सूर्य नाड़ी जो है, उसको आपको बार बार क्या करना है, अपनी चंद्र नाड़ी को आपको बंद करना है।
और सूर्य नाड़ी से श्वास लेना है, छोड़ना है। बहुत तेजी से आपको ऐसा करना है, लेकिन बहुत अधिक समय के लिए ना करें, कम से कम 10 बार या 15 बार ही करें। आप देखेंगे कि आपकी जो श्वास है वो शिफ्ट होगी और आपकी जो बॉडी है उसके अंदर फिजिकल एक्सरसाइज करने की तुरंत ही एनर्जी आपको प्राप्त हो जाएगी। कहीं ना कहीं ये जो हमारी नाड़ी है वो सूर्य से ही रेजोनेट करती है और अपनी एनर्जी को प्राप्त करती है। तो आइए दोस्तों, बिना देर की अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। मूलांक एक के लिए आज 28 अगस्त 2023 के लिए, और मूलांक एक जिसके की स्वामी है सूर्य, आज की तारीख के भी स्वामी है सूर्य। मूलांक एक की हम बात कर रहे हैं। कहा जा रहा है पीस कीपर, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन ऐसी कोई परिस्थिति आपके समक्ष आ सकती है जब आपको ये महसूस हो कि अरे मैंने तो ये किया था, मैंने तो बिल्कुल सही किया था, लेकिन मुझे मेरी बात को माना नहीं जा रहा है। कहीं ना कहीं अंदर एक द्वंद्व सा चलेगा कि मैंने सही किया है लेकिन उसका कोई एक प्रत्युत्तर या रिस्पॉन्स मुझे नहीं मिल रहा है। तो कुल मिला के डिवाइन आज आपको क्या कह रहे हैं कि सबसे पहले तो एक्सपेक्टेशन रखना बिल्कुल बंद कर दीजिए। आज के दिन दूसरों से किसी भी प्रकार की उम्मीद नहीं लगानी है और खुद से भी किसी प्रकार का ऐसा कोई वादा नहीं करना है। फॉर एग्जाम्पल, वादा किस प्रकार का कि मैंने तो सही किया है, मैंने तो कोई भी चीज़ गलत नहीं की, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तो इस प्रकार की जो भावना है ना, उससे आज आपको बचना होगा। जरूरी नहीं है कि आप सही हो तभी किसी कार्य में आप आगे बढ़े। सही का मतलब कि लोग आपको प्रदर्शित करें कि आप सही कर रहे हैं, वाह वाह बहुत अच्छी बात है, आप सही कर रहे हैं। जरूरी नहीं है। बहुत सारे लोग जो बिल्कुल शांत तरीके से कार्य करते हैं बिना दूसरों के जवाब की एक्सपेक्टेशन लिए कि अब मेरी तारीफ होगी, आप देखेंगे कि ऐसे लोग जो गुपचुप तरीके से अपना कार्य करते हैं, निश्चित ही सफलता उनकी बोलती है। तो आज के दिन आपको अपने आप को जज करने से और अपने ईगो को प्लीज करने से बचना है। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, मूलांक दो जिसके स्वामी होते हैं चंद्रमा, और हमको कहा जा रहा है, देखिए सेम कार्ड है, आपको पता है ना कि सन और मून प्लानिटरी सिस्टम के सबसे ज्यादा पावरफुल प्लैनेट हैं। और देखिए दोनों के ही आज जो है गाइडेंस आ रही है, पीस कीपर की गाइडेंस आ रही है। मूलांक दो के जातकों को भी विशेष कहा जा रहा है कि आज किसी भी प्रकार की फॉल्स एक्सपेक्टेशन से आपको बचना है। लोग आपकी तारीफ करें ना करें, इससे आपके कार्य पर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। यहाँ तक कि आपको खुद भी अपने आप को आज जज नहीं करना चाहिए कि मैं जो कार्य कर रही हूँ मैं अपनी तारीफ करूँ, बड़ा अच्छा काम कर रही हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बल्कि आज के दिन आपको विशेष फोकस करके काम करने की जरूरत है। आपको फॉल्स कहते हैं ना, ऐसे भावों में, ऐसे मन की विचारों में नहीं उलझना है जो कि आपको आपके ट्रैक से भटका दे। कुल मिला के फोकस होके काम करें, शांत रह के काम करें और सही गलत का फैसला परमात्मा पर छोड़ दें।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल्स और एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, एयर गार्डियन का कार्ड है, मूलांक तीन के जातकों को विशेष कहा जा रहा है कि थोड़ा सा ना जो कहीं ना कहीं आप सिचुएशन को जिस तरह से देख रहे हैं वास्तविकता में वो थोड़ी सी भिन्न है। जैसे आप परिस्थिति को देखना चाहते हैं वो वैसी नहीं है, बल्कि आपको आज अपने विचारधाराओं में परिवर्तन लाना होगा। आप जिस पुराने ढर्रे पर, पैटर्न पे चले आ रहे हैं ना, जो पैटर्न चला आ रहा है वो कहीं ना कहीं आपको सक्सेस नहीं दिला पा रहा जो आप चाह रहे हैं। आपको क्या करना होगा, ओल्ड पैटर्न से आज आपको मुक्त होना होगा। किसी भी प्रकार के ऐसे विचार जो बार-बार करने पर, जो प्रोसेस आपका बार-बार करने पर, जो प्लानिंग्स हैं, अगर एक ही प्लानिंग से सफलता नहीं मिल रही है तो प्लान बी का उपयोग कर लेना चाहिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें गाइड किया जा रहा है हाई प्रीस्ट का कार्ड है। मूलांक चार के जातकों को कहा जा रहा है कि आज के दिन की आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। आज आपकी एनर्जीज इतनी पावरफुल हैं कि कहीं ना कहीं जो भी कुछ आज आप विचार करने वाले हैं वो आप चरितार्थ कर लेंगे। विद्यार्थियों को परीक्षा में सफलता प्राप्त होगी। जो लोग जॉब की तलाश कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके अपने प्रोफाइल के मुताबिक आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। आपका जो टैलेंट है वो लोगों के समक्ष आएगा। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है, इसको बहुत ही पॉजिटिव वे में लें और अपने कार्यों को आप पूर्ण करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑरेकल का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन अगर आपको किसी विशेष प्रकार का कोई भी निर्णय लेना है, कोई महत्वपूर्ण काम करना है, तो उसके लिए थोड़ा सा आप रुक जाइए, सही समय का इंतजार कीजिए। आज के दिन आपको पैसे के लेन देन में भी सावधानी बरतनी है और कहीं पर भी आप किसी भी दस्तावेज पर अगर सिग्नेचर करें तो सोच समझ के करें। कुल मिला के आज का दिन नो डाउट अच्छा है, लेकिन किसी भी प्रकार के नए कार्य के लिए या इन्वेस्टमेंट के लिए, विशेष तौर पर पैसे का जहां पर बात आती हो, उसके लिए ठीक नहीं है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमें कहा जा रहा है, प्रोटेक्शन गार्डियन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि कई बार आप बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो जाते हैं अपनी लाइफ में, अपने कार्य को लेकर कि क्या होगा आगे, कैसे जीवन चलेगा, अपने परिवार को लेकर बहुत सारी इनसिक्योरिटीज़ आपके मन में रहती हैं।
और इसके लिए आप निरंतर प्रार्थना भी करते आ रहे हैं, तो आपको कहा जा रहा है कि आपकी प्रार्थना जो है वो सुन ली गई है, आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। आज के दिन विशेष तौर पर आपको क्या करना है कि आपकी जितनी भी डर की एनर्जीज हैं, जो इनसिक्योरिटी आपके अंदर है, उससे आज आपको मुक्त होना बहुत ज़रूरी है और बेफिक्र होके काम आगे कीजिए, किसी भी प्रकार के भय से अपने आप को मुक्त कीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा भयमुक्त होकर आप काम करेंगे उतना ही अधिक आपके सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है, ड्रम का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। अगर आप व्यवसायी हैं या किसी नए प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो आज के दिन आपको अपने प्लानिंग पार्ट पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जितना अधिक बेस्ट आपका प्लानिंग पार्ट होगा उतना ही अच्छी आपकी ग्रोथ होगी। आज का दिन जो पूरा आपका जाएगा वो चीज़ों को मैनेज करने में जाएगा, प्रोडक्शन में जाएगा, प्रोडक्टिविटी पर जाएगा। जो विद्यार्थी होंगे या प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने होंगे वो अपने आप को और बेहतर बनाने का जो है प्रयास करेंगे और कुल मिला के आपको ऐसी इन्फॉर्मेशंस भी प्राप्त होगी, आपको ऐसी गुड अपॉर्चुनिटीज़ भी प्राप्त होंगी जो कि आपको नई नॉलेज देंगी और साथ ही साथ आपकी प्लानिंग में आपकी सहायता करेंगी। बिना प्लान के कोई काम करेंगे तो फिर आपका नुकसान आप देखिएगा। आज के दिन बहुत ज़रूरी है कि जो भी कोई कदम आप आगे बढ़ाएं उसकी प्रॉपर प्लानिंग तैयार हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है पीस कीपर का कार्ड है। देखो कार्ड आज जो है ये तीसरी बार रिपीट हो रहा है। कहीं ना कहीं जो आज की एनर्जीज है, क्योंकि सन एनर्जीज है ना, सन एनर्जीज ऑटोमेटिकली भीतर जो है, जैसे एक उदाहरण के तौर पे कोई ग्लास मान लो आधा खाली है और अगर उसके अंदर आज के दिन की ऊर्जाओं इतनी ज़्यादा पावरफुल एनर्जी है कि वो आधी भर ले रही है तो व्यक्ति बैलेंस कर जाएगा। लेकिन ग्लास अगर ऑलमोस्ट भरा हुआ है और, और हाई एनर्जी उसके अंदर आएगी तो क्या होगा, ओवरफ्लो करेगा। तो आज कुल मिला के इसी प्रकार की ऊर्जाएं आज जो है वो दिखाई दे रही है मूलांक आठ के जातकों की कि कहीं ना कहीं ऑलरेडी आपके भीतर एक प्रकार का एंगर है, ऑलरेडी एक कहीं ना कहीं आपके भीतर एक प्रकार का ईगो है, जो कि मैं ये नहीं कह रही वो सिर्फ नेगेटिव ही होगा, हो सकता है पॉजिटिव ईगो भी हो जो कि कहीं ना कहीं अपने काम को बेहतर बनाने के लिए हो, लेकिन आज वो एनर्जी इतनी हाई हो जाएगी कि आपके लिए आपको उसको मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा। तो आपको कहा जा रहा है कि बेचैन ना हो, हड़बड़ाए नहीं, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें और केवल और केवल बड़ी ही शांति के साथ अपने काम पर ध्यान दें।
आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 28 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है फिर से पीस कीपर का कार्ड है। ओ माय गॉड, आज का जो दिन है, आज की जो एनर्जीज हैं, बस वो यही कह रही हैं कि शांति बनाए रखें। मूलांक 9 के जातकों को भी यही कहा जा रहा है कि आज की जो एनर्जीज हैं, स्वाभाविक सी बात है, मूलांक 9 तो वैसे भी मंगल का है जिसकी ऊर्जा इतनी ज़्यादा अधिक होती है, तो और ऊपर से सूर्य की ऊर्जा भी मिल जाना, इसलिए कुल मिला के आज का दिन जो है वो शांति बनाए रखने का है। किसी प्रकार की हड़बड़ी ना करें, किसी भी प्रकार की हड़बड़ी में कोई निर्णय भी ना लें। आज कोई अगर महत्वपूर्ण आपको कार्य करना है तो उसको टीम में करें, सो दैट जो आपकी जो एनर्जी है वो टीम में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। अगर अकेले अपने ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेंगे तो स्वाभाविक सी बात है ब्लास्ट हो सकता है। आपकी जो एनर्जीज है वो क्रोध के जरिए, फ्रस्ट्रेशन के जरिए आज सामने आ सकती है। तो क्या करना है कि थोड़ा सा ध्यान करें और एक मी टाइम भी निकालें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें और आज की एनर्जी जितनी ज़्यादा पावरफुल आ रही है ना, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम सभी थोड़ा सा समय अपने लिए निकालें और आज थोड़ा सा ध्यान अवश्य करें। अपनी श्वास पर आपको विजुअलाइज करना बहुत ज़रूरी है, श्वास को आते जाते देखना बहुत ज़रूरी है। थोड़े समय के लिए खो जाइए उसी में। दोस्तों, आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।